Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज की रीडिंग के लिए मैंने कोई भी टॉपिक सेलेक्ट नहीं किया है। सो, आप लोगों ने तो कैप्शन देख ली होगी, बट uh, uh, मैंने आज की रीडिंग को बिल्कुल ओपन रखा है। हम देखेंगे कि आज की रीडिंग में क्या हाईलाइट होता है, आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स, थॉट्स क्या हैं, उनका क्या एक्शन हो सकता है, जो भी आज की रीडिंग में हाईलाइट होगा स्पिरिट की तरफ से, आ, वही आप लोगों के लिए आज का मैसेज होगा। सो, आप लोगों की रिगार्डलेस क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, ये रीडिंग सब लोगों के लिए ओपन है और बिल्कुल टाइमलेस है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी Final Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है, इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, <clears throat> thank you so much आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे। सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। सो, ये बिल्कुल रैंडम मैसेजेस होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ रेजोनेट करें, बट लेट्स सी। सो सबसे पहले हमारे पास है इमेच्योरिटी। सो मे बी आपके पर्सन इस वक्त थोड़े इमोशनली इमेच्योर हैं। आई एम सॉरी, ये भी हो सकता है कि वो इमोशनली ओपन अप नहीं होते हैं, इसका ये मतलब भी हो सकता है। सो, हमारे पास आ गया है नेक्स्ट लाइट, जिसका मतलब है कि आप लोगों की सिचुएशन में होप है। Out in the cold, single. So maybe इस वक्त इस कनेक्शन में होते हुए भी आपको लगता है कि आप अकेले हैं, सिंगल हैं। फिर है कन्फ्यूजन। कन्फ्यूजन इसलिए है मे बी आपके पर्सन क्योंकि इमोशनली इमेच्योरिटी दिखा रहे हैं, सो, आपको मिक्स्ड मैसेजेस दे रहे हैं और आप कंफ्यूज्ड हैं कि आखिर वो क्या चाहते हैं। And then mind body soul. So इसका मतलब ये है कि आप बहुत ज़्यादा एक सिग्निफिकेंट कनेक्शन उनके साथ फील करते हैं और आपको लगता है कि ये आपका ड्रीम कनेक्शन है, बिकॉज़ आपको ये फील होता है कि आप हर लेवल पर आप अपने पार्टनर से कनेक्ट करते हैं, माइंड बॉडी सोल हर लेवल पर आपको लगता है कि आप दोनों कंपैटिबल हैं, बहुत ज़्यादा एक दूसरे का परफेक्ट मैच हैं। बट राइट नाउ आपको बहुत ज़्यादा फील हो रहा है आउट इन द कोल्ड, अकेलापन महसूस हो रहा है आपके पर्सन क्योंकि आपके साथ नहीं है, या तो आप लोग सेपरेशन में हैं, अगर साथ हैं भी तो भी आपको लगता है कि आप सिंगल हैं, आप अकेले हैं, एफर्ट वन साइडेड है।
सो ये कुछ ओवरऑल मैसेजेस हैं। अब हम ये देखते हैं कि स्पिरिट की तरफ से आज क्या हाईलाइट होता है, ये इंसान, इनकी क्या फीलिंग्स हैं आपके लिए, क्या इनका नेक्स्ट एक्शन हो सकता है। जो भी इंफॉर्मेशन आज आएगी वही आपके लिए आज का मैसेज होगा। सो लेट्स सी क्या चल रहा है उनके मन में। सो, सबसे पहले हमारे पास है टू ऑफ सोर्ड्स, और आप देखें कि यहाँ पे कंफ्यूजन आया और ये कंफ्यूजन का कार्ड आ गया है हमारे पास। Next is ten of swords. So I do feel के आप दोनों की इस वक्त सेपरेशन है, ये इंसान कंफ्यूज्ड हैं और सोच रहे हैं कि जो डिसीजन उन्होंने लिया क्या वो सही था या गलत था, बिकॉज आपके पर्सन अब कॉन्सिक्वेंसेस भुगत रहे हैं अपने एक्शंस के, अपने डिसीजन के। सो नेक्स्ट है हमारे पास द मैजिशियन, फिर है हमारे पास the fool, and bottom of the deck पर हमारे पास है किंग ऑफ पेंटिकल्स। सो यहाँ पर Taurus, Virgo, Capricorn, Libra, Gemini, Aquarius, the fool मेरे लिए सैजिट I am so sorry, the fool मेरे लिए सैजिटेरियस कार्ड है। uh, लेकिन मैं हमेशा आपसे ही कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस, अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है। सो, सबसे पहले um, आप लोगों के रीडिंग के सेंटर में we have the magician. I really feel कि इस कनेक्शन में कोई मैजिक आप लोगों ने फील किया है, ये कनेक्शन सिग्निफिकेंट है विद द मैजिशियन। आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं या आपके पर्सन भी आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आप दोनों एक दूसरे को मैनिफेस्ट कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, बट ये एक मैजिकल एनर्जी है और मैनिफेस्टेशन की एनर्जी है। सो एक तो आपके लिए ये साइन है इस रीडिंग में कि आप अपनी मैनिफेस्टेशन के करीब हैं और आप देखें कि क्लोज हो रही है आपकी रीडिंग किंग ऑफ पेंटिकल्स से, जिसका मतलब ये है कि ये बहुत प्रॉमिसिंग एनर्जी है कि ये इंसान अभी भी इन्वेस्टेड हैं इस कनेक्शन में और आगे भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं। सो इनके जहन में ये चल रहा है कि ये इस कन्फ्यूजन से निकलना चाहते हैं। वो ये सोच रहे हैं कि उनसे गलत डिसीजन हुआ है, उन्होंने कुछ गलत किया है, बिकॉज वो इस वक्त बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं। आपके बिना ये इंसान बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं और जितनी तकलीफ़ आपको हुई है सारी सिचुएशन से, उतनी ही उन्हें भी है। सो आई डू फील के ये रीडिंग सेपरेशन वाले लोगों के लिए है। आई डू फील कि आप लोग इस वक्त सेपरेशन में, आप लोग साथ नहीं हैं। सो ये इंसान कंफ्यूज्ड हैं और सोच रहे हैं कि आई थिंक मुझसे गलत फैसला हो गया है, मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए था, बिकॉज मुझे अभी भी इस इंसान में बहुत इंटरेस्ट है, मुझे इसी इंसान के साथ अपना फ्यूचर अभी भी नज़र आता है जो कि आप हैं द व्यूअर, और आपके साथ एक नया स्टार्ट चाहते हैं विद द फूल। ये इंसान अपने आप को तकलीफ़ से आज़ाद करना चाहते हैं, इस तकलीफ़ से निकलना चाहते हैं।
बिकॉज़ ये टेन ऑफ सोर्ड्स सबसे ज़्यादा पेनफुल कार्ड है। सो, ये इंसान इनके जहन में बहुत सी थॉट्स हैं, बहुत ज़्यादा पेनफुल थॉट्स हैं। आई आल्सो फील के आपके पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा विजडम भी आई है आ, इस सेपरेशन के दौरान, उन्होंने कुछ लर्न भी किया है। सो आई रियली फील कि ये इंसान बहुत ज़्यादा सैड हैं आपके बिना, आपको मैनिफेस्ट करना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में, वापस लाना चाहते हैं आपको। सो, हम देखते हैं कि ये टू ऑफ सोर्ड्स क्या है। सो, ये तीन कार्ड्स बहुत डायरेक्ट और क्लियर हैं कि ये इंसान आपको अपनी ज़िंदगी में वापस लाना चाहते हैं, वो आपके बिना नहीं रह सकते हैं, आपके साथ एक नया स्टार्ट चाहिए उन्हें। बट ये टू ऑफ सोर्ड्स क्या है? हमारे पास है फाइव ऑफ पेंटिकल्स। सो ये आउट इन द कोल्ड का कार्ड है एंड अमेजिंगली यहाँ पर आउट इन द कोल्ड आया और कन्फ्यूजन के साथ ये कन्फ्यूजन का कार्ड आया। So again with the five of pentacles ये इंसान बहुत ज़्यादा अकेलापन महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हुए हुए हैं। सो ये कन्फ्यूजन uh, ये भी है कि कहीं आपने मूव ऑन तो नहीं कर लिया, आपकी ज़िंदगी में कोई और तो नहीं आ गया है। उनको ऐसा फील हो, हो रहा है कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई और आ जाएगा उनके लिए ये बहुत ज़्यादा पेनफुल होगा। एंड आई थिंक कि वो ये चीज़ सोच सोच कर और भी ज़्यादा तकलीफ़ में जा रहे हैं और उनको ये फील हो रहा है कि वो किसी और के साथ आपको शेयर नहीं कर सकते हैं, वो आपको किसी और का होता हुआ नहीं देख सकते हैं। सो, ये तकलीफ़, ये इनसिक्योरिटी आपके पर्सन के अंदर बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और शायद इसी वजह से ये इंसान अब आपको मैनिफेस्ट करना चाहते हैं वापस अपनी ज़िंदगी में। मे बी जब आप लोगों की सेपरेशन हुई या ब्रेकअप वट एवर जो भी हुआ आप लोगों के दरमियान, उस वक्त ये इंसान, इनको इतना आइडिया नहीं था। उस वक्त उनको लग रहा था कि वो इजीली आपसे मूव ऑन कर कर जाएंगे और बड़ा उनके लिए आसान होगा आगे बढ़ना, वो कर लेंगे किसी ना किसी तरह। बट अब उनको फील हो रहा है रियल ब्रेकअप और उनको उनके जहन में ये थॉट्स आना शुरू हो गए हैं कि अगर आप किसी और के हो जाएं, अगर इतने समय में आपको कोई और पसंद आ जाए, तो उन्हें ये ये थॉट बहुत ज़्यादा उन्हें तकलीफ़ दे रही है। वो इनसिक्योर हो रहे हैं बहुत ज़्यादा ये सोच सोच के और यही वजह है कि वो बहुत ज़्यादा आपकी तरफ एक पुल महसूस कर रहे हैं और यही एक मेजर रीज़न है जिसकी वजह से वो वापस आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं, बिकॉज दे फील कि वो आपको किसी के साथ भी शेयर नहीं कर सकते हैं। सो, हम देखते हैं कि ये टेन ऑफ सोर्ड्स क्या है, ये सबसे ज़्यादा तकलीफ़ उन्हें किस बात की है, ये क्या चीज़ है जो उन्हें सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है। We have three of wands. So आप में से कुछ लोगों के दरमियान लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो सकता है जिसकी उन्हें सबसे ज़्यादा तकलीफ़ है। जिन लोगों में लॉन्ग डिस्टेंस है, आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि काश आप दोनों के दरमियान इतना ज़्यादा डिस्टेंस ना होता, चीज़ों को हैंडल करना, मैनेज करना काफ़ी आसान होता आप दोनों के लिए अगर आप दोनों में इतना डिस्टेंस ना होता। अभी चीज़ों के बारे में सोचना, प्लान करना, you know it's very very difficult, क्योंकि अगर लॉन्ग डिस्टेंस है आप लोगों के दरमियान, सो आपकी नज़दीक आना, आपसे मिलना, यू नो ये ये एक चैलेंज है आप लोगों के लिए अगर लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है। इसके अलावा आई ऑल्सो फील कि कुछ चीज़ों में उनको वेट करना पड़ेगा, मे बी आपके यूनियन में उनको वेट करना पड़ेगा जो उनके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देह है।
मे बी वो ये भी सोच रहे हैं कि आप दोनों में चीज़ें ठीक होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और ये भी उनके लिए बहुत ज़्यादा पेनफुल है कि ये चीज़ें, ये कनेक्शन एकदम से हील नहीं होगा, इसको हील होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ये इंसान ये सोच रहे हैं। सो, वो ये सोच रहे हैं कि शायद it's not the right time चीज़ों को ठीक करने के लिए, बट वो आना चाहते हैं आपकी तरफ। सो, ये इंसान बहुत ज़्यादा सैड हैं और पेन में नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा आई डू फील के मे बी कोई बड़ा डिसीजन लेने के लिए इस कनेक्शन के लिए अभी उसमें बहुत ज़्यादा टाइम है। एग्जाम्पल के तौर पे कमिटमेंट में, सेटल डाउन होने में अभी बहुत सा टाइम है और ये भी आपके पर्सन के लिए पेनफुल है। सो आई ऑल्सो फील के मे बी वो ये सोचते हैं कि कहीं बहुत ज़्यादा देर ना हो जाए आपके लिए रेडी होने तक और शायद उस वक्त तक आप उनकी ज़िंदगी से चले जाएं। सो इस तरह की थॉट्स हैं उनके जहन में, बट मुझे ये चीज़ क्लियरली नज़र आ रही है कि ये इंसान बहुत ज़्यादा पेन में है आपके बिना। सो ये इंसान बहुत ज़्यादा आपको मिस करते हैं और आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। लेट्स सी ये और क्या फील कर रहे हैं आपके लिए, उनकी फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो इस पर है journey number two and walking away number twenty seven. So I really feel कि ये इंसान इस जर्नी को आपके साथ एक्सप्लोर करना चाहते हैं। उन्हें बहुत ज़्यादा रिग्रेट है आपसे वॉक अवे करने का, आपसे दूर जाने का, मूव ऑन करने का बहुत ज़्यादा रिग्रेट है उन्हें, पछतावा है उन्हें और वो वापस आना चाहते हैं। और वो जानते हैं कि इट्स अ लॉन्ग रोड, ये ये जर्नी आसान नहीं होगी, ये इसमें टाइम लगेगा, बट पॉजिटिव चीज़ ये है कि वो एक्सप्लोर करना चाहते हैं इस जर्नी को, um, इस रास्ते को, you know, इस कनेक्शन को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, चलना चाहते हैं आपके साथ इस पाथ पर। सो आई अगेन फील के आपके पर्सन ने आपसे मूव ऑन किया, वॉक अवे किया, अगर आपने भी किया, जिसने भी किया, ये इंसान वापस आना चाहते हैं, ये इंसान आपसे दूर नहीं जाना चाहते हैं, ये आपके साथ एक एक नया स्टार्ट चाहते हैं। उन्हें बहुत ज़्यादा पछतावा है आपसे वॉक अवे करने का। लेट्स सी और क्या सोचते हैं आपके बारे में और क्या फील करते हैं, क्या सोचते हैं और क्या फील करते हैं, उनकी फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए। सो, हमारे पास है no peace like home number fifty and chop wood number forty two. So I feel with these two cards के मे बी ये इंसान ख़ुद को बिज़ी रखने की कोशिश करते हैं, आपकी याद बहुत ज़्यादा आती है। एंड आई ऑल्सो फील कि जैसे उनके घर में भी कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, आप उनके लिए ये होम की फीलिंग है, आप उनके लिए फैमिली हैं, बट I really feel कि एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज ये आ रहा है कि उन्हें अपने घर में भी पीस नहीं मिल रहा है। I feel कि वो अपने आप को ज़्यादा देर घर से बाहर रखते हैं या वो अपने आप को बिज़ी रखने की कोशिश करते हैं ताकि उनके जहन में ज़्यादा थॉट्स ना आएँ। I also feel कि मे बी घर वालों के साथ भी उनका कोई कोई प्रॉब्लम चल रहा है, वो ज़्यादा बिज़ी रहते हैं, बाहर रहते हैं, घर कम कम आते हैं, ये भी हो सकता है। बट ये बड़ा स्पेसिफिक मैसेज है, ये सबके लिए नहीं था। आ, बाकियों के लिए I do feel कि उनका कोई फैमिली इशू हो सकता है जिसकी वजह से वो परेशान हो सकते हैं। बट I really feel कि आपसे उनका पीस जुड़ा है। I do feel आप उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा पीस लेकर आते हैं, आपके साथ वो पीस बनाना भी चाहते हैं। So we have sacred sacral chakra number two and throat chakra number five. So I really feel के ये इंसान आपके साथ you know fulfilment महसूस करते हैं। They really feel के कनेक्शन उन्हें फुलफ़िल करता है, आपके साथ कम्युनिकेशन, हर चीज़। I feel कि जैसे आपके पर्सन को अपने थ्रोट चाक्रा पर काम करने की ज़रूरत है बिकॉज़ uh, इस वक्त आप लोगों की कम्युनिकेशन नहीं हो रही है, राइट? सो कम्युनिकेशन एक इशू है आप लोगों के दरमियान जिसे वो रिज़ॉल्व करना चाहते हैं, आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं क्लियरली। एंड मे बी उसके लिए शायद उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस इस वक्त नहीं है कि वो आपसे कम्युनिकेट कर सकें क्लियरली, बट वो करना चाहते हैं। सो ये एक इंडिकेशन है कि ये इंसान आपसे बहुत जल्दी कम्युनिकेट करेंगे with this throat chakra, because आप उनकी विश फुलफिलमेंट हैं। ये कनेक्शन उन्हें फुलफ़िल करता है, इमोशनली फुलफ़िल करता है, उनकी हैप्पीनेस, उनका प्लेजर, you know जॉय, सब इस कनेक्शन से जुड़ा है। सो ये इंसान डेफिनेटली आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, कम्युनिकेट करने के बारे में सोच रहे हैं क्योंकि उन्होंने ये फील किया है कि उनकी खुशी आपसे जुड़ी है। So let's see what more, ये इंसान और क्या सोचते हैं और फील करते हैं आपके लिए। ओके, डेक को मैंने आधा किया, आप देखें एक पर रिकन्सिलिएशन है और एक पर हीलिंग फैमिली इश्यूज़ हैं। सो ये तो हमें नज़र आ रहा है शुरू से कि ये आपके पर्सन के मैं कह रही थी कि कोई फैमिली इशू हो सकता है जिसको वो ठीक करना चाहते हैं एंड आपके साथ एक नया स्टार्ट चाहते हैं, reconciliation. So this is so amazing. Let's see क्या सोचते हैं और क्या फील करते हैं।
So we have, oh my God, मैंने आप लोगों के सामने आ, इस कन, आ, आ, डेक को मैंने आपके सामने शफल किया और आप देखें कि हमारे पास रिकन्सिलिएशन का कार्ड आ गया है एंड रिलीज़ योर एक्स। तो अगर लिटरली किसी का कोई एक्स था उसे रिलीज़ कर रहे हैं आपके पार्टनर, बट आई फील के पास्ट एनर्जी को रिलीज़ कर रहे हैं, नेगेटिव एनर्जी को रिलीज़ कर रहे हैं और आपके साथ रिकन्सिलिएशन चाहते हैं और ये रिकन्सिलिएशन बहुत जल्द हो रहा है और ये इंसान आपसे बहुत जल्दी कम्युनिकेट करने वाले हैं with this throat chakra. So ये तो शुरुआत से हमें नज़र आ रहा है। आई रियली फील कि आप लोगों का रिकन्सिलिएशन होने वाला है और ये कोई इंसान आपके पास्ट से हैं जो वापस आ रहे हैं, कोई नया कनेक्शन नहीं है। आ, ये ऑलरेडी एक रिलेशनशिप आपका रहा है या आपके एक्स हो सकते हैं या कोई ऐसे इंसान जिनसे रिसेंटली आपकी लड़ाई हुई, ब्रेकअप हुआ, ये इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहे हैं, रिकन्सिलिएशन हो रहा है। एंड ऑफ कोर्स तभी होगा अगर आप भी चाहते होंगे। सो, अगर आप नहीं चाहते तो it's totally up to you, आप जब चाहें वॉक अवे कर सकते हैं, आपकी फ्री विल है। बट uh, जो लोग इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए रिकन्सिलिएशन हो रहा है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात ये कि अगर आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे थे विद द मैजिशियन, सो ये आपके लिए साइन है कि आप अगर रिकन्सिलिएशन मैनिफेस्ट कर रहे थे, आप लोगों का रिकन्सिलिएशन होने वाला है। अगर आपके पार्टनर ने आपसे वॉक अवे किया, वो परमानेंट नहीं थी एनर्जी, वो परमानेंट नहीं था, ये इंसान अब वापस आना चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में बिकॉज उन्हें रिग्रेट हो रहा है अपने डिसीजन का, उन्हें अफसोस है जो भी डिसीजन उन्होंने लिया आपसे दूर जाने का, या अगर आपको जाने दिया उन्हें पछतावा हो रहा है। So we have turn on your heart light, reflect on a time when you experienced love. So I feel कि ये इंसान रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, इसका नंबर 36 है। ये इंसान सोच रहे हैं उस वक्त के बारे में जब उन्होंने एक्सपीरियंस किया लव, आपकी, आपके प्यार को, आपकी एनर्जी को एक्सपीरियंस किया, उन्होंने बहुत ज़्यादा आपको याद कर रहे हैं। And next is listen with your heart. You are listening but need to hear with a loving heart. इसका नंबर 1 है। सो, इस पर लिखा है turn on your heart light and listen with your heart. So I really feel कि आपके पर्सन के लिए बड़ा मुश्किल हो रहा था अपने दिल को फॉलो करना, बिकॉज आई रियली फील कि ये कोई ऐसे इंसान हैं जो कंट्रोल करते हैं अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को, जो शायद एक्सप्रेसिव नहीं है। और फिर शुरुआत ही इमेच्योरिटी के कार्ड से हुई थी और मैंने ये कहा था कि ये इंसान इमोशनली इमेच्योर हैं। सो मे बी उन्होंने बहुत देर से शायद सीखा या बहुत मुश्किल से सीखा कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि वो अपने दिल को फॉलो करें, अलाउ करें अपने दिल को कि वो एक्सपीरियंस कर सकें ये एनर्जी, ये लव, राइट। सो उनके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा था अपने दिल की सुनना, अपनी इंटुइशन को फॉलो करना और फिर एक्सप्रेस करना with the throat chakra. So I really feel कि इस चैलेंज को ओवरकम कर रहे हैं ये इंसान, ये आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, अपने दिल को फॉलो करना चाहते हैं और जो उनके दिल में है वो एक्सप्रेस करना चाहते हैं with the throat chakra.
So this is so nice. ये इंसान आपसे बहुत जल्द कम्युनिकेट करने वाले हैं, आपका इनसे रिकन्सिलिएशन होने वाला है, सुलह होने वाली है। सो, अब हम देख लेते हैं कि आपके लिए क्या मैसेज है और मैं कार्ड्स इंटुइटिवली निकाल रही हूँ। ओके, तो इस पर लिखा है सोलमेट। वाओ। सो इस पर लिखा है your soulmate is already with you in spirit, believe this and they will manifest physically. Wow. So manifest के वर्ड पर मेरा फोकस है बिकॉज मैं यही आपसे कह रही थी कि आप बहुत जल्दी मैनिफेस्ट करने वाले हैं इन्हें। सो आप बिलीव करें और आपसे कहा जा रहा है कि आपके सोलमेट आपके साथ हैं एनर्जेटिकली। अगर आप इस पर बिलीव करेंगे, ट्रस्ट रखेंगे तो वो फिज़िकली भी मैनिफेस्ट हो जाएंगे। और यही आपके लिए कंफर्मेशन है कि आप अपनी मैनिफेस्टेशन के करीब हैं, आप रिकन्सिलिएशन के करीब हैं, वो बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट होने वाले हैं। And then surrender. At times we must surrender the old before something new can enter our lives. Let go and all will work out. So surrender कर दीजिए, let go कर दीजिए। Let go का मतलब ये नहीं होता कि आप भुला दें, जस्ट सरेंडर कर दें, बिलीव रखें कि ये होगा, सो ये हो जाएगा। दो और कार्ड्स हम आपके लिए लेंगे। लेट्स सी आपके लिए और क्या मैसेज है आपके एंजल्स का। सो, हमारे पास है big happy changes within the next few months. So अगले चंद महीनों में बिग बिग हैप्पी चेंजेस आ रहे हैं आपकी ज़िंदगी में, आपकी लव लाइफ में। वाओ। सो अगले एक दो महीनों में, मैक्सिमम थ्री मंथ्स में कुछ बहुत सिग्निफिकेंट होने वाला है। बिग बिग हैप्पी चेंजेस इस कनेक्शन में आने वाले हैं। आई रियली फील कि ये जो बड़ा सा चेंज आ रहा है ये मे बी अगले टू थ्री मंथ्स में आ जाए। ये इंसान, इनसे आपका रिकन्सिलिएशन हो जाएगा अगले एक दो महीनों में। So wow, big big happy changes. अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आ रहे हैं। आप फोकस रखिएगा अपने क्वेश्चन पर, हम देखते हैं कि आपका आंसर क्या है। साथ हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देखेंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पर्सन का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है। Life path number, house number, car number. So हमारे पास है nine eleven eleven Z K nine nine E O. So it's a try again. Let's try again. R E P O P H D L. So आपका आंसर है no. 888, it's a no way.
Next is L V Y N D. Number 4 R P D T L 3 3 3 T V S C U O 0 भी कह सकते हैं आप इसको, P M 8 8 8 2 2 S G Y T Y J B 4 N E R T M H C K H and O. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.